नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत है। मैं शुभम आ चुका हूं एक और नई बाइक के साथ में। जी हाँ दोस्तों, आज मेरे पास में है Yamaha MT-15 BS6 model और आज मैं इस बाइक का करने वाला हूं कंप्लीट Detail Review. इस बाइक को मैं चला कर देखने वाला हूं कि ये बाइक चलने में कैसी है, इसमें कौन से फीचर्स कंपनी ने दिए हैं, क्या स्पेसिफिकेशन है और कंपनी ने इसके क्या प्राइस रखे हैं। तो आइए दोस्तों ये वीडियो देखते हैं और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे चैनल पर मिलते रहते हैं। इस बाइक की अगर मैं सबसे पहले डिज़ाइन के बारे में अगर बात करूँ तो ये यूथ को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है क्योंकि जो इसका डिज़ाइन है कंपनी ने बहुत ही यूथ अपीलिंग रखा है। एक नेकेड बाइक आ जाती है और इसमें जो फेयरिंग्स भी दी गई हैं उस पर बहुत ध्यान रखा गया है। बहुत सारे इसमें आपको डिज़ाइनर से कट्स देखने को मिल जाते हैं और स्पेशली जो इस M T fifteen B S six model में ये जो कलर आया है ये कुछ ज़्यादा ही आपको आई कैचिंग नज़र आता है, काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग हो जाता है। यहाँ पर देखेंगे जो इसका एलॉय व्हील है, यहाँ पर ये ग्लो करता हुआ जो कलर नज़र आता है ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नजर आता है और आपको ये एक आई कैचिंग का कलर नजर आएगा और आप देखेंगे काफी ज्यादा ग्लो करता हुआ नजर आएगा और काफी यूनिक यहाँ पर ये दिया गया है। टायर आप देखते हैं तो आपको ठीक ठाक चौड़ा टायर मिल जाता है, हंड्रेड बाय एट्टी सेक्शन का सेवनटीन इंचेस का यहाँ पर टायर आ जाता है। ये बाइक सिंगल चैनल एबीएस के साथ में आ जाती है। आप फ्रंट फेंडर आप देखेंगे तो काफी चौड़ा डिजाइन किया गया है। यहाँ पर आपको कुछ डुअल टोन में इसका फाइबर नजर आएगा। आगे की तरफ में आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ रफ सी डिजाइन दी गई है और पीछे की तरफ में यहाँ पर आपको प्लेन डिजाइन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर जो इसका मटेरियल है वो काफी अच्छा यूज किया गया है और आपको एक चौड़ा फ्रंट फेंडर देखने को मिल जाता है। इस बाइक के जो सबसे ज्यादा आपको अट्रैक्टिव चीज लगेगी वो है इसकी हेडलाइट। यहाँ पर जो हेडलाइट डिजाइन की गई है वो बिल्कुल ही यूनिक यहाँ पर नजर आएगी। जैसे ही आप इग्निशन ऑन करते हैं तो यहाँ पर ये जलते हुए नजर आएंगी और ये काफी ब्राइट यहाँ पर स्ट्रिप आ जाती है। और नीचे की तरफ में यहाँ देखेंगे तो आपको एक अलग से यहाँ प्रोजेक्टर लैम्प दिया गया है। तो ये चीज़ काफ़ी अलग बनाती है इस बाइक को। और फ्रंट से ही आप देखते हैं तो काफ़ी यूनिक इसका हेड आ जाता है, अलग सा लुक आपको नज़र आता है। यहाँ जो एक छोटी सी मुझे कमी लगी वो ये है कि अगर यहाँ पर भी कंपनी एलईडी दे देती, यानी इसके टर्न सिग्नल लैंप पे इंडिकेटर पे यहाँ पर, अ, कंपनी एलईडी दे देती तो ये यहाँ पर कंप्लीट पैकेज हो जाता। तो कंपनी ने यहाँ क्या है कि, अ, नॉर्मल बल्ब दे दिए हैं, जिसकी वजह से क्या है कि ओके ओके यहाँ पर टर्न सिग्नल लैंप आ जाता है और कंपनी ने थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग की है। लेकिन अगर यहाँ पर थोड़ा सा प्राइस अगर चाहती तो कंपनी बढ़ा सकती थी, लेकिन यहाँ एलईडी दे देती तो काफी ज्यादा अच्छा हो जाता। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पूरा आगे की तरफ में आपको फ्लैट नजर आएगा। राइट साइड से आप इस बाइक पर नजर डालेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको एक अलग सी डिजाइन नजर आएगी, काफी ज्यादा स्पोर्टी आ जाती है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पर फ्यूल टैंक की। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी आप देखेंगे तो यहाँ पर टेन लीटर्स की रखी गई है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी हालांकि थोड़ा सा बढ़ाया जा सकता था, लेकिन क्या है कि कंपनी ने यहाँ टेन लीटर का फ्यूल टैंक रखा है, जो कि अमूमन कम्यूटर सेगमेंट की बाइक में आपको कैपेसिटी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर थोड़ी सी मुझे कमी लगी, अगर कंपनी थोड़ा फ्यूल टैंक कैपेसिटी ज़्यादा रखती तो ज़्यादा अच्छा हो जाता। इसके साथ में स्पेशली ये जो कलर कंपनी ने लॉन्च किया है, ये कुछ आपको अलग से ही दूर से हाईलाइट करता हुआ नजर आएगा। यहाँ डुअल टोन में आपको देखने को मिल जाता है। ये नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर ब्लैक फाइबर दिया गया है, ऊपर यहाँ पर सिल्वर कलर का फाइबर कंपनी ने यूज़ किया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यामाहा की बैजिंग आ जाती है फ्यूल टैंक के ऊपर, और नीचे की तरफ में आप जो कॉल दिया गया है यहाँ पर mt15 की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और ये यहाँ पर mt जो लिखा हुआ है ये हल्का यहाँ मेटल कंपनी ने यूज़ किया है और इस पर भी mt की बैजिंग देखने को मिल जाती है। तो ये यहाँ पर radiator कवर आ चुका है, ये यहाँ पर एक फेयरिंग आ जाती है। तो ये यहाँ पर मटेरियल कंपनी ने काफ़ी अच्छा यूज़ किया है साइड पैनल पे, और यहाँ पर भी कंपनी ने डुअल टोन में यहाँ पर फाइबर कंपनी ने यूज़ किया है। ये यहाँ पर देख रहे हैं तो ये हल्का कार्बन फिनिश्ड फाइबर आ जाता है और यहाँ पर आपको प्लेन शेड में ब्लैक फाइबर देखने को मिल जाता है। इसके साथ में ये जो आप यहाँ पर सीट देख रहे हैं तो सीट काफ़ी अच्छे से कंपनी ने यहाँ पर डिजाइन की है। राइडर काफ़ी अच्छे से कंफर्टेबल रहेगा, राइडर के लिए अच्छी सीट मिल जाती है और काफी वाइड भी रखी गई है। हालांकि वहीं अगर पीलियन की अगर मैं बात करूं तो शायद यहाँ पर पीलियन उतनी अच्छे से कंफर्टेबल होकर ना बैठ पाए, लेकिन आपको ये ठीक ठाक यहाँ पर भी वाइड सीट देखने को मिल जाती है पीलियन के लिए भी। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये ये कॉवेल जो दिया गया है ये हल्का फील होता है आपको कि ये मेटल का है, लेकिन यहाँ पर एक हार्ड फाइबर कंपनी ने यूज किया है और ये सिल्वर कलर का देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्या है कि अलग से आपको हाईलाइट करता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर यामाहा की बैजिंग दी गई है और यहाँ कंपनी थ्री में दे देती तो थोड़ा सा और ये बाइक प्रीमियम हो जाती। ये जो गैबरल देख रहे हैं ये यहाँ पर एक सिंगल पाइप आ चुका है, तो ये कुछ आपको अलग से देखने को मिल जाता है और आपको यहाँ पर अच्छे से प्रॉपर पकड़ पाएंगे। चाहे तो आप पीछे की तरफ पकड़ना चाहें तो पीछे पकड़ सकते हैं, और अगर आगे की तरफ आप पकड़ना चाहें या हम ये कह लें साइड में आप पकड़ना चाहें तो पकड़ सकते हैं। तो ये एक नॉर्मल सा पाइप आ चुका है, लेकिन क्या है कि एक अलग सी यहाँ पर डिजाइन देती है। ये जो यहाँ पीछे की तरफ में आप देख रहे हो तो एक आयरन का यहाँ पर रॉड टाइप का आ जाता है, और ताकि ये जो यहाँ पर पीछे रियर फेंडर दिया गया है तो रियर फेंडर को प्रोटेक्ट करने के लिए टूटे ना, इधर उधर शिफ्ट ना हो, इसलिए यहाँ पर क्या है कि आपको एक आयरन की रॉड देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर भी कंपनी ने डिजाइनर सा फाइबर यूज किया है और टर्न सिग्नल लैम्प यहाँ पर ऊपर की तरफ में कंपनी ने इंस्टॉल की है। हालांकि ये थोड़े से फ्लेक्सिबल हो जाते तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता। टेल लैंप यहाँ पर आपको फुली एलईडी मिल जाती है, रेज्ड टेल लैंप आ जाती है और ये पूरी यहाँ पर सीट का बैक पोर्शन है वहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। तो काफ़ी अलग सी यहाँ पर नज़र आती है और काफ़ी पतली यहाँ पर कंपनी ने इसको डिज़ाइन किया है। तो ये यहाँ फुली एलईडी आ जाती है और कंपनी यहाँ इसको रेज्ड LED tail lamp बुलाती है। रियर टायर है क्योंकि इसको सुपर वाइड रखा गया है 140 mm का, जिसकी वजह से क्या है कि बाइक का लुक और भी बेहतर हो जाता है। आप इस बाइक का साइलेंसर देखते हैं तो काफ़ी बड़ा यहाँ पर कंपनी ने डिज़ाइन किया है। अगर थोड़ा सा छोटा रखती या कुछ अलग डिज़ाइन रखती कंपनी तो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाता। ऊपर की तरफ में यहाँ पर आप देखेंगे तो ये फाइबर कंपनी ने यूज़ किया है, ये यहाँ पर ब्लैक फाइबर आ जाता है और ये यहाँ पर हल्का ग्रे फिनिश्ड आपको फाइबर देखने को मिल जाता है। और ये आगे की तरफ में यहाँ पर देखेंगे तो ये कुछ कार्बन फिनिश्ड टच दिया गया है यहाँ पर, ये काफी बड़ा सा आपको यहाँ पर कवर देखने को मिल जाता है। अब थोड़ा सा मैं इसका एग्जॉस्ट नोट यहाँ आपको कराना चाहूंगा।
जिस हिसाब से इस बाइक को डिज़ाइन किया गया है उस हिसाब से सेटिस्फाई नहीं करता है, लेकिन हाँ हम ये भी नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा ख़राब है। ओके ओके यहाँ पर इसका साइलेंसर का साउंड आपको देखने को मिल जाता है। रियर टायर यहाँ पर 140 बाय 70 सेक्शन का 17 इंचेस का आ जाता है, जो कि रेडियल टायर आ जाता है। रियर सस्पेंशन आपको मोनोशॉक ऑब्जर्वर मिल जाते हैं। यहाँ कंपनी बुलाती है लिंक्ड टाइप मोनोक्रॉस, तो यहाँ पर सस्पेंशन भी आपको अच्छे मिल जाते हैं और राइड आपकी ख़राब रास्तों पर भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। यहाँ पर इंजन को प्रोटेक्ट करने के लिए आप देखेंगे तो काफ़ी यूनिक सा यहाँ इंजन गार्ड दिया गया है और ये यहाँ पूरा फाइबर का आ जाता है। आगे की तरफ में आप नज़र डालेंगे तो यहाँ radiator आ जाता है और ये यहाँ पर लिक्विड कूल्ड इंजन के साथ में ये बाइक आ जाती है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे से यहाँ कंपनी ने डिज़ाइन किया है, फुली डिजिटल आ जाता है और यहाँ जो फॉन्ट यूज़ किए हैं वो भी काफ़ी विजिबल हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव डिस्प्ले आ जाती है और वाइट कलर में आपको इसके फॉन्ट देखने को मिलते हैं और ब्लू कलर में यहाँ पर लाइट आ जाती है। इसके साथ में यहाँ पर आप देखेंगे तो गियर इंडिकेटर आ जाता है, काफ़ी बड़े से यहाँ पर फॉन्ट कंपनी ने यूज़ किए हैं और इसके नीचे यहाँ पर आपको आरपीएम का देखने को मिल जाता है, यहाँ ट्रिप मीटर आ जाता है, यहाँ ऑडोमीटर आ जाता है, यहाँ स्पीडोमीटर दिया गया है और ये यहाँ पर फ्यूल मीटर आ जाता है। इसके साथ में यहाँ पर ट्रिप वन और ट्रिप टू देखने को मिल जाता है और साथ में यहाँ आप देखेंगे तो टाइम भी आ रहा है। हैंडल काफ़ी वाइड रखा गया है, मतलब यह है कि हैंडल का जो पॉस्चर होगा वो काफ़ी बेहतर आएगा। लेफ्ट साइड पर आप नजर डालेंगे तो यहाँ पर लो बीम हाई बीम के लिए यहाँ पर स्विच दिया गया है और पास के लिए स्विच आ जाता है। यहाँ पर आप बीच में देखेंगे तो ये कुछ अलग सा यहाँ पर स्विच दिया गया है हॉर्न का, तो ये कुछ अलग सा आ जाता है। अगर आप नॉर्मल राइड करते हैं या नॉर्मल बाइक चलाते हैं तो शायद यहाँ पर आपको ये डिस्टर्ब कर सकता है, क्योंकि क्या है कि आप हैबिचुअल नहीं होते। यहाँ इंडिकेटर का स्विच नीचे दिया गया है और हॉर्न का स्विच ऊपर दिया गया है, तो ये कुछ आपको अलग सा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो शायद ये थोड़ा सा आपको एडजस्ट करने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। राइट साइड पे आप स्विच पे नजर डालेंगे तो यहाँ पर इंजन किल स्विच का दिया गया है, नीचे की तरफ में आपको सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अगर मैं यहाँ पर इंजन की बात करूँ तो यहाँ पर दिया गया है liquid cooled four stroke S O S C four valve engine आ जाता है, जिसका डिस्प्लेसमेंट है 155 सीसी का। यहाँ पर पावर जनरेट करता है 8.5 पीएस की और यहाँ टॉर्क मिल जाता है 13.9 एनएम का। ये फ्यूल इंजेक्शन के साथ में आ जाती है बाइक। अब बात आती है इसका ऑन रोड प्राइस कंपनी ने कितना रखा है। ऑन रोड प्राइस आ जाता है उत्तर प्रदेश का वन लाख सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। जी हाँ दोस्तों, एक लाख छाछठ हज़ार रुपये इसका ऑन रोड प्राइस आ जाता है। इस बाइक की राइडिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है, खास तौर पे हैंडल की पोजीशनिंग बहुत ही ज़बरदस्त है, जिससे आपको ट्रैफिक में क्रूज करने में बहुत ही मज़ा आएगा। रियर टायर 140 mm का सुपर वाइड रेडियल टायर आ जाता है, जिसकी वजह से क्या है, जो लोग कॉर्नरिंग करने वाले शौकीन हैं उनको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा, वो काफ़ी अच्छे से राइड को एंजॉय करेंगे। इसमें दिया गया है ए एस सी यानी असिस्ट स्लीपर क्लच, जिसकी वजह से आप हाई आरपीएम पर इजीली गियर शिफ्ट कर पाते हैं और बाइक की स्पीड प्रॉपर मेंटेन रहती है। हर एक गियर में आपको क्विक रिस्पॉन्स मिलता है, वाइब्रेशन जैसी चीज़ें आपको इस बाइक में नहीं मिलती हैं। इसमें वी वी यानी वेरिएबल वॉल्व एक्चुएशन दिया गया है, जिसमें दो इंटेक वॉल्व मिलते हैं। एक मिल जाता है लो टू मिड रेंज के लिए, दूसरा मिल जाता है हाई आरपीएम के लिए। यानी फ्यूल डिलीवरी सिस्टम बहुत ही ज़बरदस्त है और आपको कितना पावर नीड है उस हिसाब से फ्यूल डिलीवरी होती है। इसकी वजह से बाइक पे थ्रॉटल रिस्पॉन्स क्विक मिलता है, पावर बूस्टर की तरह ये काम करता है। अगर मैं ब्रेक की बात करूं तो फ्रंट ब्रेक काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है, रियर ब्रेक उतने अच्छे से काम नहीं करती है। सिंगल चैनल एबीएस के साथ में आ जाती है। दोनों ही टायर काफ़ी चौड़े हैं, जिसकी वजह से रोड ग्रिप बहुत ही अच्छी मिलती है और जब आप ब्रेक्स लेते हैं तो बैलेंसिंग बनी रहती है।
सो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को कर सकते हैं लाइक और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है vlogger shubham. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।